दूस्तो आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे नियोजी सिच्छकों को राज कर्मी को लेकर के दोस्तों राज कर्मी उन्हें कैसे मिलेगा लगभग तक्रीबन दोस्तों अब अश्पर्स्ट हो चुका है यह पालिगंज के विधायक माननीज संदीप सौरवसर दोस्तों इनके तरफ से भी आज महतपुर्ण ब्यान दिया गया है राज कर्मी को लेकर के दोस्तों आई हम लोग इस वीडियो में डीटेल से समझते हैं इससे पहले यदि आप मार्चन पने हैं चैनल को जरू सब्सक्राइब कर दिजेगा और अपने दोस्तों को भी सेर कर दिजेग सुरव इसका पुर्जोर समर्थन कर रहे हैं पहले ही दिन से पाली गंज के विधायक संदीफ सुरव पुर्जोर समर्थन कर रहे हैं कि सभी सिच्छकों को राज कर्मी का दर्जा मिलना चाहिए दोस्तों तो पाली गंज के विधायक है संदीफ सुरव सर दोस्तों पिछले को राज्य कर्मी को ले करके काफी महतपूर्ण है बहुत ही महतपूर्ण है उनके तरफ से जो आज ताजा ब्यान दिया गया है देखे यह पिक्टर उस दिन की है जब मान्य मुख्यमंत्री नितीश कुमार नितीश कुमार महागटबंधन के सभी घटक हैं जितने भी छे हैं सब को बुला करके और एक मिटिंग किये थे बैठक बुलाई थी और उसके बाद यह तैव हुआ था कि जो नियोजी सिच्छक हैं उन्हें राजिकर में दिया जाएगा फॉर्मेट क्या होगा कैसा होगा किस इस तरह से दिया जाए इस पे वह विचार करेंगे समिच्छा करेंगे दोस्तों और एक कमिट्री का भी गठन किया जा रहा है मुख्य सच्चिव आमिर सुभानी की अध्यस्ता में दोस्तों बराल उस दिन तस्बीर यह थी जब सब लोग सारे मागरवन्धन के जो नेता थ कि काफी साकारात्मक है माननी मुख्यमंत्र नितिस्कुमार बिना सर्थ राज्यकर्मी दर्जा देने के लिए त्यार हैं काफी पोजिटिव मूड में हैं दोस्तों लेकिन आज जो खबरे निकल करके आ रही है और मननी विधायक संदीर सब्सक्राइब के तरफ से काफी महत दोस्तों सिच्छक निक्ति को लेकर के बड़ा अपडेट आ रहा है विधायक संदीर सौरफ सरका ब्यान है दोस्तों यह देख लिए संदीर सौरफ सरका ब्यान जो कि उस दिन महागरवन्धन की बैठक में वह खूद महां पे मौजूग थे महां से आने के बाद उनके सरका ब्यान है दोस्तों जितने भी नियोजी सिच्छक हैं उन लोगों को विभागिये इंटर्नल परिच्छा देना होगा डिपार्टमेंटल एक्जाम देने के लिए तैयार हो जाएं नियोजी सिच्छक जो हैं वो डिपार्टमेंटल एक्जाम के लिए तैयार रहें सिध्य के नियोजित हैं और कुछ को प्रावधान में मामuting कर नत तो इस लिए परिछा का प्रवस्ताव रखा गया है कि कानुन की माम cultural यह पास कर चुके यह तो फिर वह बीटेट पास करके उनकी बहाली हुई है दोस्तों सीटेट या बीटेट पास करके उनकी भाली कुई है लेकिन कुछ सिच्छा जो है दोस्तों साफ साफ कहना उनका कुछ सिच्छा कैसे हैं जो सीधे नियोजित हैं और ऐसे में यदि परिच्छा नहीं लिया जाता है तो कानूनी प्रावधाम मेन हमदा फस शक्ता है लोग हाई कोट चले जाएंगे और इसी बचने के लिए reg डिपारटमेंटल एक्जाम होना बहुत ही जरूरी है साफ साफ संदीर शारववसरका वयरान आ गया है दोस्तों educators मातपूर्ण एंट काफ ही मौतपुर्ण है बाहर रहे थे उसके बाहस छूद बोले थे कि सकारात्मक है काफी मारा सकारात्मक है और Demo का य dolbsपयान है काफ मौतपूर्ण है लिए और एक्जाम होगा दोस्तो यह जो एक्जाम होगा बीपीएसी का जो एक्जाम हो रहा है वो आपको नहीं देना होगा यह डिपार्टमेंटल एक्जाम आपको सी ए आर्टी करवाएगी दोस्तों यहां पे कुछ कमेंट्स आ रहे हैं कल इसी से सम्मंधित मैंने एक वीडियो बनाया था उसके बाद कई कमेंट्स आ दोस्तों वो कमेंट्स हैं कि जो भी सिच्छक हैं जो नियोजी सिच्छक हैं वो बीपीएसी का फॉर्म को फिल कर चुके हैं तो क्या वो इस एक्जाम को में बैठें बीपीएसी का वो एक्जाम दे या नहीं दें क्या करना चाहिए क्या उन्हें सिधा सिधा New Yorker कि Jew connection कि मैम से फून करके मैसेज के थाँ पुछा जारा दोव को देखिये आप साथ रहां के अप चाहे तो यह झाहे तो आप दिजेगा यह झाए रही है इसे का ने गर से आप जहां चाहते हैं कि आपका जहां जॉब हो महां से आप 300-400 किलो मिटर दूर पे हैं तीक है यदि आप अभी का अभी भी पेसी का एक्जाम आप दे देते हैं और यदि बहाली जैसा कि सरकार के तरफ से कहा गया है कि 9 दिसंबर तक सबका सबको बहाल कर दिया में ज्वाइन करवा लिया जाएगा और यदि आपका चा आता है अच्छा मेरिट तो आप अपने cooked असकते हैं धिक्स आप आसकते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है आराम से दे सकते हैं आप अपने घर की नजदिग itself यह तो आप आजाएं ठीक है यह अलग बात है कि आप राज्विकर्मी जब बनते हैं जो तो राज्विकर्मी बनेंगे आप डिपार्टमेंटल एक्जाम दिजेगा डिपार्टमेंटल एक्जाम के बाद आप राज्विकर्मी बनिएगा तो आपको भी अस्थानांतरन इसमें मिलेगा राज्विकर्मी मे नहीं है लेकिन यदि इस एक्जाम के थुरू यदि आप अपने होम डिस्टिक में आ जाते हैं तो विल्कुल आपके लिए फैदेमंद होगा तो आप चाहें तो भी पेसी का इक्जाम दे सकते हैं और यदि आप इसको जानते हैं आप भी बखो भी जानते हैं 6 महिना तक कमीटी का रिपोर्ट नहीं आता है तो इसमें भी ऐसा हो या ना हो यह तो भविश्य के गर्व में चुपा हुआ है अभी तो कहां नहीं जा सकता है कि क्या कुछ होगा लेकिन कमीटी है अभी तक जो खबरे आ रही थी वह रही थी कि इसी सब्ता कमीटी का गठन होगा और उसका प्रस्ता भी आ जाएगा और आने वाले आने वाले अगले कैबिनेट के बैठक में हो सके तो जो निया मौली होगी उसके संसोधन कर दिया जाएगा लेकिन क्या सब कुछ इतना जल्दी हो पाएगा कहना थोड़ा सा म डीपेट्ऊंटल जाब देंगे उसके सब्सक्तर से यह शेयर करें कर देगा तो आपको किसी भी तरह का कोई समस्दान नहीं होगा आप मेंटल पाधित चल्परिंट का इसक्ते हैं और आप्धित यह कि तो जो कंफूजेंस है वह दूर हो गया ओग होगा आप लोग वीडि तैनो पुदूदूदूदूदूदू